हम अपने दैनिक जीवन में जितनी भी वस्तुएं देखते हैं जैसे गिलास, कटोरी, खड़ाई, टोपी आदी तो हमारा ध्यान इनके आकार की ओर अवश्य जाता है आप जानते हैं यह जार बेलनाकार है यह आईस्क्रीम कोन शंकवाकार है अब यदि इस बेलनाकार जार में कितना पानी आएगा या इस आईस्क्रीम कोन में कितनी आईस्क्रीम आएगी इन सभी प्रशनों के उत्तर हम तभी दे पाएंगे जब हमें इन वस्तुओं की धारित अब यदी किसी अर्द गोलिय गुम्बत पर paint करना हो या किसी बेलना कार पाइप पर paint करना हो तो उसके लिए हमें अर्द गोलिय गुम्बत और बेलना कार पाइप का प्रिष्ट्य-षेटरफल ग्यात होना आवज्छक है। हम अपने पिछले कारेक्रमों में बेलन, शंकू और गोले का प्रिष्चे शेत्रफल और आयतन ज्याद करना जान चुके हैं. याद है आपको यह आकृती एक लंब वृतिय बेलन हैं. क्या आप अपने आजपास ऐसी कोई आकृती देखते हैं? हाँ, यह दूद मापने का जार एक लंब वृतिय बेलन हैं. इस लंब वृतिय बेलन में H उसकी उंचाई होती है और यह है इसकी त्रिज्या R है इस H उंचाई और R त्रिज्या वाले लंब वृतिय बेलन का आयतन होता है पाई R की घाद 2H और इसका प्रिष्टिय शेत्रफल होता है 2PiR H यह है जनन दिन के टोपी एक लंब वृतिय शंकू है इस लंब वृतिय शंकू में यह है उसकी उंचाई H है यह है इसकी त्रिज्या R है और यह है इस लंब वृतिय शंकू की तिर्ची उंचाई L है लंब वृतिय शंकू को मापने के लिए उसकी उंचाई H त्रिज्या R और तिर्छी मुचाई L का ग्यात होना आवशक है। इस शंकु में यह है एक समकोंड त्रिबुज है। अतहे हैं पाइथा गौरस प्रमे से किनी दो के ग्यात होने पर हम शंकु को पूर्णता है माप सकते हैं। शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर की घात दो एच और इसका वक्र प्रिष्टिय शेत्रफल होता है पाई आर एल। यह एक गुला है यह इसकी त्रिज्या आर है आर त्रिज्या के ग्यात होने पर हम गोले को पूर्णता है माप सकते हैं। अते आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर की घात तीन और इसका प्रिष्टिय शेत्रफल होता है चार पाई आर की घात दो। हम अपने आसपास कुछ ऐसी आकरितियां देखते हैं जो इनके समिष्णन से बनती हैं जैसे किसी भवन निर्मान में बेलना कारखंबों के उपर अर्ध गोलिय गुम्बत बनाना हो तो उसके लिए इन आकरितियों यानी बेलन और अर्ध गोले का समलित ज्यान होना आवश है आज हम दैनिक जीवन की समस्याओं से संबंदित कुछ इसी प्रकार के प्रश्न देखेंगे एक ठोस एक बेलन जिसके दोनों और अर्ध गोले बने हैं द्वारा बना है ठोस की कुल उंचाई 19 सेंटीमीटर है तथा बेलनाकार भाग का व्यास 7 सेंटीमीटर है ठोस का प अर्थार 3.5 सेंटीमीटर ठोस की कुल उंचाई 19 सेंटीमीटर है बेलनाकार भाग की उंचाई हुई कुल उंचाई में से दो अर्ध गोलों की उंचाई को घता कर दिया जाए कुल उंचाई है उन्निस सेंटिमीटर, दो अर्ध गोलों की उचाई हुई, साथ सेंटिमीटर, यह हुआ, बारा सेंटिमीटर, बेलन का प्रिष्ट्य शेत्रफल होता है, दो पाई आरेच, तो बेलनाकार भाग का प्रिष्ट्य शेत्रफल हुआ, दो गोणा, पाई का आनुमानित्मान, बाईस बटा साथ, त्रिज्या, साथ बटा दो सेंटिमीटर, और उंचाई, बारा सेंटिमीटर, बेलनाकार भाग का प्रिष्ट्य शेत्रफल हुआ, दो सो चॉंसट वर्क सेंटिमीटर, अब हमें दो अर्ध गोलों का प्रिष्ट्य शेत्रफल ग्याद करना है, दो अर्ध गोलों का प्रिष्ट्य शेत्रफल हुआ, एक गोले का प्रिष्ट्य शेत्रफल, और गोले का प्रिष्ट्य शेत्रफल होता है, चार पाई आर की घात दो, तो यह हुआ चार गुणा पाई का आनुमानित्मान 22 बटा साथ और 7 बटा दो गुणा 7 बटा दो तो दो अर्ध गोलों का प्रिष्टिय शेत्रफल या एक गोले का प्रिष्टिय शेत्रफल हमें प्राप्थ हुआ 154 वर्क सेंटीमीटर ठोस का संपूर्ण प्रिष्टिय शेत्रफल हुआ बेलनाकार भाग का प्रिष्टिय शेत्रफल जमा दो अर्ध गोलों का प्रिष्टिय शेत्रफल बेलनाकार भाग का प्रिष्टिय शेत्रफल है 264 वर्क सेंटीमीटर और दो अर्ध गोलों का प्रिष्टिय शेत्रफल है 154 वर्क सेंटीमीटर यह हैं हमारे पास आया 418 वर्क सेंटीमीटर आपने देखा कि किस प्रकार दो आकृतियां अगर हमारे पास दी हो तो कैसे हम उनका प्रिष्टिय शेत्रफल ग्याद करते हैं अब हमने ठोस का आयतन ग्याद करना है ठोस का आयतन ग्याद करने के लिए पहले हम बेलनाकार भाग का आयतन ग्याद करेंगे और उसके बाद दो अर्धगोलों का आयतन ग्याद करेंगे अब हम बेलनाकार भाग का आयतन ग्याद करेंगे बेलन के आयतन का सूत्र होता है पाई आर की घाद 2H तो बेलनाकार भाग का आयतन हुआ, पाई का अनुमानित्मान 22 बटा साथ, गुणा त्रिज्या साथ बटा दो, गुणा साथ बटा दो और उंचाई हुई 12 सेंटिमीटर बेलनाकार भाग का आयतन हुआ, 462 गन सेंटिमीटर अब हम दो अर्ध गोलों का आयतन ग्याद करेंगे, दो अर्ध गोले अर्थाट, एक गोला, गोले के आयतन का सुत्र होता है, चार बटा तीन, पाई आर की घाद तीन, तो गोले का आयतन हुआ, चार बटा तीन, गुणा पाई का आनुमानित्मान, 22 बटा साथ, त्रिजिया, साथ बटा दो, गुणा साथ बटा दो, गुणा साथ बटा दो, दो अर्थ गोलों का आयतन हुआ, पांच सो उन्तालिस बटा तीन, घन सेंटीमीटर, और यह हुआ, 189 दशमलव, 66 घन सेंटीमीटर, ठोस का आयतन हुआ, बेलनाकार भाग का आयतन, जमान दो अर्थ गोलों का आयतन, बेलनाकार भाग का आयतन हमने प्राप्ट किया, 462 घन सेंटीमीटर, और दो अर्थ गोलों का आयतन, 189 दशमलव, 66 घन सेंटीमीटर, तो ठोस का आयतन हुआ, 641 दशमलव, 66 घन सेंटीमीटर, लगभग, अब एक ऐसे खिलोने का प्रिष्ट्य शेतरफल ग्याद करेंगे, एक खिलोना 3 दशमलव, 5 सेंटीमीटर की त्रीजिया वाले, गोलार्थ पर बने, एक शंकु के आकार का है, खिलोने की कुल उंचाई, 15 दशमलव, 5 है, खिलोने का संपूर्ण प्रिष्ट्य शेतरफल ग्याद करना है, इस खिलोने में, उपर यह है, शंकु है, और इस शंकु के नीचे, यह एक अर्धगोला है, इस पूरे खिलोने की उंचाई है, 15 दशमलव, 5 सेंटीमीटर, और इसकी त्रीजिया है, 3 दशमलव, 5 सेंटी में, गोलार्द की जितनी त्रीजिया होती है, वही गोलार्द की उंचाई भी होती है, तो गोलार्द की उंचाई भी है, 3 दशमलव, 5 सेंटीमीटर, खिलोने की कुल उंचाई है, 15 दशमलव, 5 सेंटीमीटर, तो शंक्वाकार भाग की उँचाई हुई खुल उँचाई घटा गोलार्द की उँचाई खुल उँचाई है पंद्रा दशमलव 5 cm और गोलार्द की उँचाई है तीन दशमलव 5 cm खिलोने के शंक्वा कार भाग के उचाई हुई 12 सेंटीमीटर शंकू का प्रिष्टे शेत्रफल ग्याद करने के लिए शंकू की तिर्ची उचाई ग्याद होना आवजशक है अतै पाइता गोरस प्रमे से शंकू की तिर्ची उचाई L बराबर है एच की घाद दो जमा आर की घाद दो हुआ शंकू की उचाई है बारा सेंटीमीटर और शंकू की तिर्ची उचाई हुई बारा की घाद दो जमा 3.5 पूरे की घाद दो बारा की घाद दो 144 जमा 3.5 की घाद दो 12.25 पूरे का वर्गमूल यह हुआ 156.25 का वर्गमूल तो शंकू की तिर्ची उचाई हमने प्राप्त की 12.5 सेंटीमीटर शंकू के प्रिष्चय शेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर एल तो शंक्वाकार भाग का प्रिष्चय शेत्रफल हुआ पाई का अनुमानित्मान 22 बटा साथ शंकू की तिर्जिया 3.5 सेंटीमीटर और शंकू की तिर्ची उचाई हमने प्राप्त की थी 12.5 सेंटीमेटर बाईस बटा साथ गुणा प्राप्तिस बटादस गुणा एक्सो पच्छिस बटादस तो शंकू का वक्र प्रिष्टिय शेत्रफल हुआ 275 बटा दो वर्क सेंटीमीटर और यह हमने प्राप्त किया 137.5 वर्क सेंटीमीटर अब खिलोने के नीचे जो गोलार्द लगा हुआ है हम उस गोलार्द का प्रिष्टिय शेत्रफल ग्याद करेंगे गोलार्द के प्रिष्टिय शेत्रफल का सूत्र होता है दो पाई आर की घाद गोलार्द का प्रिष्टिय शेत्रफल हुआ दो गोणा पाई का आनुमानित्मान 22 बटा साथ अर्ध गोले की त्रिजिया 3.5 सेंटीमीटर गोणा 3.5 सेंटीमीटर दो गोणा 22 बटा साथ गोणा 35 बटा दस गोणा 35 बटा दस तो गोलार्द का प्रिष्टिय शेत्रफल हमने ग्याद किया 77 बटा अब खिलोने का संपून वक्र प्रिष्टिय शेत्रफल हुआ शंक्वाकार भाग का शेत्रफल जमा अर्ध गोले का शेत्रफल शंक्वाका वक्र प्रिष्टिय शेत्रफल हमने प्राप्त किया था 137.5 बटा सेंटिमीटर और गोलार्द का प्रिष्टिय शेत्रफल ग्याद किया था 77 बटा सेंटिमीटर खिलोने का संपूर्ण प्रिष्टिय शेत्रफल हुआ 214.5 बटा सेंटिमीटर अब हम एक ऐसा प्रश्ण देखेंगे जिसमें शंक्वाकार भाग का शेत्रफल ग्याद का शेत्रफल और अर्ध गोले तीनों का समिश्रण है देखें इस प्रश्ण को एक खिलोने का आकार लंब वृतिय बेलनाकार है इसके एक वृतिय सिरे पर एक अर्ध गोलार्ध तथा दूसरे वृतिय सिरे पर एक शंकू चिपका हुआ है बेलनाकार भाग की उँचाई तथा त्रिजिया करमशह 13 और 5 सेंटिमीटर है शंकू और गोलार्ध की त्रिजिया बेलन की त्रिजिया के बराबर है यदि शंक्वा कार भाग की उँचाई 12 सेंटिमीटर हो तो खिलोने का प्रिष्चे शेत्रफल ग्याद करना है इस खिलोने के उपरी सिरे पर यह एक शंकू है और इसके निचले सिरे पर गोलार्ध है इसका मद्यभाग बेलनाकार है इस बेलन की उँचाई 13 सेंटिमीटर है शंक्वाकार भाग की उँचाई 12 सेंटिमीटर है और खिलोने की त्रिजिया है 5 सेंटिमीटर शंक्वा कार भाग की त्रिज्य है पांच सेंटीमीटर शंक्वा कार भाग की उचाई है बारा सेंटीमीटर पाइथा गौरस प्रमे से हम शंकू की तिर्ची उचाई ग्याद करेंगे शंक्वा की तिर्ची उचाई एल हुई ह की घाद दो जमा आर की घाद दो शंक्वा की उचाई है बारा सेंटीमीटर बारा की घाद दो जमा शंक्वा की तिर्ची उचाई हुई बारा की घाद दो जमा पाँच की घाद दो पूरे का वर्गमूल बारा की घाद दो एक सो चवालिस जमा पाँच की घाद दो पच्चिस यह हुआ एक सो उनतर यह हुआ एक सो उनतर का वर्गमूल तो शंक्वा की तिर्ची उचाई हमने प्राप्त की तेरा सेंटिमीटर शंक्वा का प्रिष्ट्य शेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर एल तो शंक्वा कार भाग का प्रिष्ट्य शेत्रफल हुआ पाई का अनुमानित्मान 22 बटा साथ गुणा त्रिज्या 5 सेंटिमीटर और तिर्ची उचाई 13 सेंटिमीटर तो शंक्वा कार भाग का प्रिष्ट्य शेत्रफल 1430 बटा साथ गुणा प्रिष्ट्य शेत्रफल का सूत्र होता है दो पाई आर एच तो बेलना कार भाग का प्रिष्ट्य शेत्रफल हुआ दो गुणा पाई का अनुमानित्मान 22 बटा साथ बेलना कार भाग की त्रिज्या है 5 सेंटिमीटर और बेलना कार भाग की उचाई है 13 सेंटिमीटर बेलना कारभाग का प्रिष्चे शेत्रफल 2860 बटा साथ बेलना कारभाग का प्रिष्चे शेत्रफल है 2860 बटा साथ वर्क सेंटिमीटर अब हम गोलार्द का प्रिष्चे शेत्रफल ग्याद करेंगे गोलार्द के प्रिष्चे शेत्रफल का सूत्रु होता है 2 पाई R की घाद 2 तो गोलार्द का प्रिष्चे शेत्रफल हुआ 2 गुणा पाई का आनुमानित्मान 22 बटा 7 गोलार्द के तृज्या 5 गुणा 5 आज, गोलार्द का प्रिष्ट्य शेत्रफल हुआ, ग्यारा सो बटा साथ वर्क सेंटिमीटर, खिलोने का प्रिष्ट्य शेत्रफल हुआ, शंक्वाकार भाग का प्रिष्ट्य शेत्रफल, जमा अर्ध गोले का प्रिष्ट्य शेत्रफल, शंक्वाकार भाग का प्रिष्ट्य शेत्रफल हमने ग्यात किया था, 1430 बटा 7 वर्क सेंटीमीटर बेलना कारभाग का प्रिष्ट्य शेत्रफल था 2860 बटा 7 वर्क सेंटीमीटर और गोलार्द का प्रिष्ट्य शेत्रफल था 1100 बटा 7 वर्क सेंटीमीटर खिलोने का प्रिष्ट्य शेत्रफल हुआ पांच हजार तीन सो नब्वे बटा साथ वर्क सेंटीमीटर और यह हमने प्राप्त किया साथ सो सत्तर वर्क सेंटीमीटर अब अन्त में किसी समस्या को हल करने के परमुक्षरण कौन कौन से होते हैं उन्हें देख लें सबसे पहले समस्या को पूर्टे अच्छी तरह पढ़कर जानकारी प्राप्त करें कि क्या दिया गया है क्या ग्यात करना है ऐसे सूत्रों या प्रम्यों को याद करें जिनमें ग्यात वा अग्यात राशियां आती हैं जैसे किसी शंकू की उंचाई H और त्रिजिया R हमें ग्याथ हो और शंकू का आयतन ग्याद करना हो तो उसके आयतन को ग्याद करने के लिए हम लिखेंगे दिया है शंकू की उंचाई शंकू की त्रिजिया ज्याद करना है शंकू का आयतन शंकू का आयतन ग्याद करने के लिए शंकू के आयतन का सूत्र एक बटा तीन पाई आर की घाद दो एच इसी प्रकार की अनेक समस्याएं आपकी पाठ्य पुस्तकों में हैं जिने आप अपने सिक्षकों की सायता से हल करें इन प्रशनों में किसी प्रकार की भी कोई समस्या हो तो उसके लिए आप हमसे संपर कर सकते हैं हमारा पता है तरंग पोस्ट बैग नंबर 40 हौजखास नई दिल्ली 110016